आज का पाठ है गुरु नानक जी द्वारा लिखित पाठ राम नाम बिनु बीथरी जगि जन्मा। और दूसरा है जो नर दुख में दुख नहीं मानो। अब हम गुरु नानक जी के बारे में यहाँ संक्षिप्त जीवन काल का अध्ययन करेंगे। नानक सिखों के प्रथम हैं। इनके अनुयायी इन्हें नानक या नानक देव जी, बाबा नानक और नानक शाह आदि नामों से संबोधित करते हैं। नानक जी का जन्म 15 अप्रैल चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में रावी नदी के किनारे स्थित तलवंडी नामक गांव में हुआ। इनका जन्म स्थल नानकाना साहब कहलाता है, जो अब पाकिस्तान में है। इनके पिता का नाम कालू चंद खत्री, माँ का नाम तृप्ता और पत्नी का नाम सुलक्षणी था। इनका मन भक्ति की ओर अधिकाधिक झुकता गया। श्रम व्यवस्था और कर्मकांड का विरोध करके निर्गुण ब्रह्म की भक्ति का प्रचार किया। गुरु नानक ने सिख धर्म का प्रवक्तक भी कहा गया है। हिंदी में ब्रजभाषा और खड़ी बोली दोनों का मेल है। इनकी रचनाओं का संग्रह सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव ने 1604 ईस्वी में किया है, जो कि गुरु ग्रंथ साहब के नाम से प्रसिद्ध हुआ। गुरु नानक की रचना जुप जुपची, आसा दीवार, रहीसार और सोहिल आदि निर्गुण निरंकार ईश्वर के उपासक गुरु नानक हिंदी के निर्गुण भक्ति धारा के एक प्रमुख कवि हैं। नानक के पद वास्तव में प्रेम व भक्ति से प्रभावशाली मधुर गीत है। नानक जो महत्वपूर्ण पद प्रस्तुत है, प्रथम पद बाहरी वेश भूषा, पूजा पाठ और कर्मकांड के स्थान पर सरल सच्चे हृदय से राम नाम की कीर्तन पर बल देता है, क्योंकि कीर्तन ही सच्ची शांति देता है। दूसरे पद में सुख दुख में एक समान उदासीन रहते हुए मानसिक दुर्गुणों के ऊपर उठकर अंतःकरण की निर्मलता हासिल करने पर जोर दिया गया है। संत कवि गुरु नानक की प्रेरणा है। अब हम इस जो कविता है उसका अध्ययन करेंगे। राम नाम बिनु बीथरा जगी जन्मा। अब हम उसका अध्ययन करेंगे। ये जो वीडियो है न्यू Education Point के तरफ से आपके लिए लाया गया है और मैं विक्रम पांडे इसका अर्थ सहित आपको अध्ययन कराऊंगा।
राम नाम बिनु बीथरी जगि जनमा, बिखु खावह बिखु बोले, बिनु नावह निहुफली माटी भ्रमना। पुस्तक पाठ व्याकरण बखनहु संधिया तै कर्म निकाल करो। बिना गुरु शब्द मुक्ति कहाँ प्राणी, राम नाम बिनु उर्झे मारी। दंड कमंडल सिका सूत धोती तीरथ गवानु अति भ्रमना करे। राम नाम बिनु शांति न आवहु जपहि हरि हरि नाम सुपारी परे। जटा मुकुट तन भस्म लगाई वसन छोड़ी तन नग्न भया। जेते जिया जंत जल थल महियल तत्र जल तत्र तू सरबत जिया। गुरु प्रसादी राखी जन कोई हरि रस नानक झोली पिया। दूसरे पद में है, जो नर दुख में दुख नहीं मानो, जो नर दुख में दुख नहीं मानो, सुख स्नेह अरु भय नहीं जाके कंचन माटी जानो। नहीं निंदा नहीं स्तुति जाके लोभ मोह अभिमान, हर्ष शोक ते रहे नियारो, नाही मान अपमान आसान। मनसा सकल त्याग के जो ले रहे निराश, काम क्रोध जेहु परसहु नाही तेहु घट ब्रह्म निवास। गुरु कृपा जेहु पर पह किन्ही तिन्हु यह जुगति पछताए। नानक लीन भयो गोविंद सो जो पानी संग पानी। राम नाम बिनु बीथरा। अब इसका हम भावार्थ आपके सामने पहला का लाते हैं, पहले पद का। गुरु नानक कहते हैं कि यदि हमने राम का नाम नहीं लिया है तो हमारा जन्म व्यर्थ है। बिना राम नाम के हम केवल विष खाते हैं और हमारी वाणी में भी विष के समान ही होता है। राम नाम के बिना जीवन निष्फल है, इसकी कोई कामना नहीं कर सकता है। इसके बिना मति भ्रमण हो जाता है। आप देखते हुएगा बहुत लोग मति भ्रमित हो जाते हैं। गुरु के संबंध सीख के बिना प्राणी की मुक्ति संभव नहीं है। राम नाम के बिना वह उलझ कर मर जाएगा। व्यक्ति दंड कमंडल शिक्षा जनेऊ तीर्थ गमन आदि में भटकता रहता है, किंतु राम नाम के बिना उन्हें शांति नहीं मिलती है। जो हरि का नाम लेते हैं वे ही इस संसार को पा सकते हैं। जटाधार करना, शरीर पर भस्म लगाना, वस्त्र छोड़ देना आदि यह व्यर्थ है। इस संसार में जल थल अथवा आकाश में जितने भी जीव हैं सभी उन्हीं की कृपा से जीवित हैं। नानक कहते हैं कि उन्हें हरिरस अर्थात ईश्वर की भक्ति का सम्मान पूर्ण रूप से कर लेना चाहिए। दूसरा पद है, जो नर दुख में दुख नहीं मानो।
उस पद का हम व्याख्या सहित अर्थ समझाते हैं। नानक कहते हैं कि जो मनुष्य दुख में दुख नहीं होता है, जो सुख, स्नेह और भय से प्रभावित नहीं होते हैं, जो सोने को मिट्टी समझता है, जो निंदा और प्रशंसा को समान भाव से लेता है, जिसे न लोभ हो, न मोह और न ही अभिमान, हर्ष, शोक व मान अपमान से जो परे हो, जिसने सांसारिक इच्छाओं को अपने मन से त्याग दिया हो, जिसके भीतर न काम उत्पन्न हो और न क्रोध, उसी शरीर में ब्रह्म का निवास होता है। गुरु की कृपा जिन पर होती है वे ही इस युक्ति को पहचानते हैं। नानक कहते हैं कि वे गोविंद में इस तरह लीन हैं जिस तरह सब पानी ही पानी मिल जाता होगा।